Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना के चार हजार मरीज मिले, पाँच की मौत, एक्टिव केस बत्तीस हजार के पार। Jharkhand में कोरोना के चार हजार नए मरीज मिले हैं, जो Ranchi से बारह सौ पंचानवे, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ छह, बोकारो एक सौ तिरासी, हजारीबाग तीन सौ बीस, धनबाद एक सौ अठारह, रामगढ़ चौंसठ, पश्चिमी सिंहभूम तिरासी, कोडरमा तीन, पलामू एक सौ सत्ताईस, देवघर एक सौ बीस, गुमला संतावन, गिरिडीह ग्यारह, खूंटी साठ, लातेहार पैंतीस, सिमडेगा इक्यावन, सरायकेला खरसावां बावन, गढ़वा बत्तीस, लोहरदगा अड़तीस, चतरा एक सौ पाँच, गोड्डा एक सौ आठ, जामताड़ा चौदह, dumka सतासी, साहिबगंज एक सौ तीन और पाकुड़ से अट्ठाईस मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में पाँच मरीज की मौत हुई है, वहीं एक्टिव केस बत्तीस हजार दो सौ तिरपन है। Jharkhand में एक्टिव केस इस प्रकार है: Ranchi बारह हजार दो सौ तिरसठ, पूर्वी सिंहभूम बहत्तर सौ सत्रह, बोकारो नौ सौ इकसठ, हजारीबाग सत्रह सौ पचासी, धनबाद सात सौ पचास, रामगढ़ तेरह सौ तैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम सात सौ अठहत्तर, कोडरमा चार सौ बावन, पलामू आठ सौ सत्ताईस, देवघर नौ सौ निन्यानवे, गुमला तीन सौ छियानवे, गिरिडीह एक सौ सत्ताईस, खूंटी चार सौ पचपन, लातेहार दो सौ चौवालीस, सिमडेगा तीन सौ छब्बीस, सरायकेला खरसावां चार सौ उनसठ, गढ़वा तीन सौ पचास, लोहरदगा चार सौ तेईस, चतरा सात सौ चौवालीस, गोड्डा तीन सौ अठहत्तर, जामताड़ा तीन सौ उनतीस, dumka छः सौ पचास, साहिबगंज दो सौ बारह, पाकुड़ एक सौ बासठ मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand में कोरोना का कहर, एक साथ उनचालीस बच्चे और तीन शिक्षक हुए संक्रमित। कोरोना की तीसरी लहर में अब बच्चे भी बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित हो रहे हैं। बता दें dumka जिले के जामा प्रखंड के जरमुंडी, dumka तथा शिकारीपाड़ा प्रखंड के उनचालीस छात्र और तीन शिक्षक कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बता दें dumka के मुख्य चिकित्सा अधिकारी बच्चा प्रसाद सिंह ने बताया कि ऐसा पहली बार हुआ है जब बड़ी संख्या में ग्यारह से अठारह वर्ष के चौंतीस स्कूली बच्चे कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बता दें कि Jharkhand में स्कूल सहित सभी शिक्षण संस्थानों को पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस तक के लिए बंद कर दिया गया। क्षेत्रीय भाषाओं को लेकर Jharkhand में सत्तारूढ़ गठबंधन के दलों में दरार। Jharkhand में सत्तारूढ़ गठबंधन के दलों में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। बता दें बेशक कांग्रेस खुलकर कोई बयानबाजी नहीं कर रही है, लेकिन अंदर खाने उनमें मुख्यमंत्री hemant सोरेन के फैसले को लेकर काफी अकुलाहट है। बता दें कांग्रेस में प्रदेश स्तर के नेता से लेकर निचले स्तर तक के कार्यकर्ता इसे अच्छे से महसूस कर रहे हैं कि गठबंधन सरकार की अगुआ झामुमो सोची समझी रणनीति के तहत उनके वोट बैंक में अपनी पैठ बढ़ा रही है और वह कोई कड़ा प्रतिक्रिया नहीं कर पा रहे हैं। बता दें कांग्रेस हाईकमान भी चुप्पी साधे हुए है। संभव है कि अब Jharkhand में अपनी सहयोगी झामुमो से किसी तरह के टकराव से बचाव चाहती हो, लेकिन लंबे समय तक अगर आगे भी नेतृत्व यूं ही चुप्पी साधे रहा तो बड़ा नुकसान हो सकता है।
Jharkhand में अब हर महीने राशन लेना अनिवार्य। अगर आप Jharkhand के राशन कार्डधारी हैं तो यह खबर आपके काम की है। बता दें, अब आपको हर माह अपने जन वितरण प्रणाली की दुकान से राशन लेना अनिवार्य हो गया है। बता दें, खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता विभाग ने इस बाबत आदेश पत्र जारी कर दिया। जन वितरण प्रणाली दुकान पर राज्य के करीब 60 लाख राशन कार्डधारियों के लिए ये नई व्यवस्था जनवरी 2022 से लागू कर दी है। अगर आप माह की पहली तारीख के अंतिम तारीख तक राशन का उठान नहीं करते हैं तो आप अगले माह में उस राशन का हकदार नहीं होंगे। बता दें, खाद्य सार्वजनिक वितरण विभाग ने इस बाबत आदेश पत्र जारी कर दिया है। विभाग का ये आदेश जनवरी 2022 से लागू होगा। Jharkhand पुलिस की गाड़ियां हुई पुरानी, अब सियाज और स्कॉर्पियो से फराटे भरेंगे साहब। Jharkhand पुलिस की खटारा गाड़ियों को हटाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, जल्द ही Jharkhand पुलिस की पुरानी गाड़ियां हटेंगी। अब साहब भी सियाज व स्कॉर्पियो जैसी गाड़ियों पर फराटे भरेंगे। बता दें, आईजी रैंक के अधिकारी अब इंडिगो व जेस्ट कार से नहीं बल्कि मारुति सियाज से चलेंगे। सशस्त्र वाहिनी के समादेष्टा भी अब जिप्सी से नहीं बल्कि स्कॉर्पियो से चलने का प्लान है। सांसद समर्थकों की रंगदारी, जमकर हुई मारपीट। Jharkhand के गिरिडीह के आजसू सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी के समर्थकों पर छत्तीसगढ़ कोरबा की कंपनी गुलजार रोड लाइंस के प्रोपराइटर गुलजार सिंह राजपूत के साथ मारपीट किए जाने का मामला सामने आया है। बता दें, सांसद के समर्थकों ने गुलजार सिंह की इतनी बेरहमी से पिटाई की है कि उसे सदर अस्पताल बोकारो में भर्ती कराया गया। मामला पैसे के लिए लेन देन का है। बता दें, सांसद के समर्थकों के द्वारा मारपीट किए जाने का वीडियो भी कंपनी के लोगों द्वारा बना लिया गया है, जिसमें सांसद के लोगों द्वारा सांसद से गुलजार सिंह को बात करने, उन्हें पैसे देने और नहीं देने पर जंगल में ले जाकर काटने की बात कही जा रही है। इनोवेटिव आइडिया देने में ग्रामीण स्कूलों के बच्चे आगे, Jharkhand के 101 छात्रों का चयन। Jharkhand के 101 विद्यार्थियों का चयन इंस्पायर अवार्ड 2021-22 के लिए हुआ है। इसकी घोषणा हाल ही में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने की। बता दें, इनोवेटिव आइडिया देने वाले ये विद्यार्थी अब राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में हिस्सा लेंगे। चयनित हुए ज़्यादातर विद्यार्थी ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों से हैं। बता दें, इंस्पायर अवार्ड के लिए राज्य भर के स्कूलों में पढ़ रहे नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों से इनोवेटिव आइडिया की मांग की गई थी। इस प्रतियोगिता में 500 से अधिक विद्यार्थियों ने अपना आइडिया जिला स्तरीय प्रतियोगिता में पेश किया था। बता दें, प्रतियोगिता के निर्णायक मंडली में शामिल डॉक्टर विवेक कुमार व टीम ने विद्यार्थियों के आइडिया से बेहतर मॉडल का चयन राज्य स्तरीय प्रतियोगिता के लिए किया। इस वर्ष देश भर से 1500 से अधिक विद्यार्थी इंस्पायर अवार्ड में शामिल हो रहे हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्तर प्रतियोगिता में अंतिम रूप से 60 आइडिया का चयन होगा।
सभी विभागों में प्रोन्नति का रास्ता साफ। राज्य के सभी विभागों में सैकड़ों कर्मियों की प्रोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने कर्मियों की प्रोन्नति पर रोक लगाने से संबंधित मुख्य सचिव के 24 दिसंबर 2021 के आदेश को खारिज कर दिया है। बता दें, हाईकोर्ट ने कहा कि जब विभागीय प्रोन्नति समिति की बैठक हो चुकी है तथा उसमें कर्मियों को प्रोन्नति के योग्य पाते हुए अनुशंसा की जा चुकी है तो ऐसी स्थिति में उनकी प्रोन्नति लंबे समय तक रोकना सही नहीं है। बता दें, कर्मियों को उनके अधिकार से वंचित किया जाना संविधान की भावना के भी खिलाफ है। होल्डिंग टैक्स डिफॉल्टरों के लिए नोटिस जारी। जमशेदपुर के जुगसलाई नगर परिषद प्रशासन ने पिछले सप्ताह बड़े होल्डिंग टैक्स डिफॉल्टरों को नोटिस जारी किया है। बता दें, नोटिस में पंद्रह दिन में बकाया होल्डिंग टैक्स जमा करने के लिए कहा गया है। ऐसा नहीं करने पर जुगसलाई नगर परिषद प्रशासन आगे की कार्रवाई शुरू करेगा। वहीं तीन नोटिस के बाद बकायादार के बैंक खाते सील कर दिए जाएंगे। इतना ही नहीं, प्रशासन बकाया टैक्स की वसूली कानूनी कार्रवाई करके करेगा। बकायेदारों में होटल के अलावा कमर्शियल बिल्डिंग, बहुमंजिली इमारत भी शामिल हैं। कोरोना लहर में भी पलामू की दीदियां स्वरोजगार से जुड़कर तीन सौ अस्सी को बनाया आत्मनिर्भर। अदृश्य कोरोना संक्रमण ने पूरी दुनिया को हिला दिया है। बता दें, कई लोगों की जिंदगी लीलने के साथ ही कोरोना संक्रमण से आई महामारी ने विभिन्न लोगों को शारीरिक मानसिक पीड़ा के साथ साथ रोजी रोटी पर भी ताले डाल दिए हैं। बता दें, ग्रामीण क्षेत्र के अलावा शहरी क्षेत्र के भी उन लोगों के सामने बड़े संकट खड़ा हो गए हैं जो दो वक्त की कमाई कर परिवार का भरण पोषण करते हैं। बता दें, रोजगार छिन जाने के बाद घर में चूल्हा चौक तक सीमित रहने वाली महिलाओं व थोड़ा बहुत पढ़ी लिखी दीदिया को नगर निगम ने आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में प्रयास शुरू किया। यहीं से शुरू हुआ जीवन में खुशहाल लाने के लिए अविरधार का वह प्रहार जो आज शहर के लगभग तीन सौ अस्सी दीदी को आत्मनिर्भर बनाया है। रिम्स के तीसरे तल्ले से गिरकर युवक की मौत। बरियातू थाना क्षेत्र के रिम्स के कार्डियोलॉजी के तीसरे तल्ले से गुरुवार की शाम सात बजे गिरने से एक युवक की मौत हो गई। बता दें, मृतक का नाम राणा है। वह पिछले लगभग दो वर्ष से रिम्स में ही रहकर अपना जीवन यापन कर रहा है। कार्डियो के तीसरे तल्ले पर गुरुवार की शाम वह मौजूद था। इसी दौरान अचानक नीचे गिर गया। नीचे गिरने पर तुरंत आस-पास में मौजूद लोगों के सहयोग से उसे इमरजेंसी में लाया गया, जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। बता दें, प्रभारी बरियातू थानेदार अंकित कुमार ने बताया कि राणा अत्यधिक शराब का सेवन करता था। घटना के समय भी शराब के नशे में था। निवेश के घर से पुलिस ने बरामद किए छह पिस्टल और पचासी गोली। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को देने के लिए आरोपी निवेश पोद्दार ने अपने पिता के घर पर हथियार छुपा कर रखा था। इसका खुलासा तब हुआ जब Ranchi पुलिस ने पीएलएफआई का मुख्य सहयोगी निवेश पोद्दार से कड़ाई से पूछताछ की। बता दें, आरोपी निवेश से डीएसपी मुख्यालय व नीरज कुमार धुरवा थानेदार प्रवीण कुमार, नामकुम थानेदार सुनील तिवारी समेत अन्य पूछताछ कर रहे थे। आरोपी निवेश की निशानदेही पर पुलिस ने उनके पिता आरोपी सुभाष पासवान के धुरवा आदर्श नगर आम्बागान स्थित घर पर छापेमारी की।
मकर संक्रांति के लिए 15 जनवरी को सर्वश्रेष्ठ योग। मकर संक्रांति पर इस बार 15 जनवरी को सूर्य से जुड़ा बड़ा उभयचर समेत कई अन्य फलदायी योग बनेंगे। बता दें, इस दिन सूर्य से द्वितीय एवं द्वादश भाव में गुरु और शुक्र के उपस्थित रहने से श्रेष्ठ उभयचर योग का निर्माण होता है। वहीं चंद्रमा से दसम भाव में गुरु जैसे शुभ और कल्याणकारी ग्रह के रहने की वजह से अमला योग का निर्माण हो रहा है, जो पुण्यदायी है। बता दें, मकर संक्रांति पर सूर्य का मकर राशि में प्रवेश शुक्रवार की रात आठ बजकर चौंतीस मिनट पर होगा। इसका पुण्यकाल पंद्रह जनवरी को मान्य रहेगा। धर्मशास्त्र के मुताबिक मकर संक्रांति पर सुबह में स्नान, ध्यान और दान का महत्व है। माना जाता है कि इस दिन पितरों को जल अर्पित करने से आयु, संतान और सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। Jharkhand में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से बने साइक्लोनेशन सर्कुलेशन का असर शुक्रवार से कम हो जाएगा। बता दें, इस दौरान राज्य के दक्षिण भाग में कुछ हिस्से में बारिश के आसार हैं। इसके अलावा राज्य के अन्य इलाके में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। मकर संक्रांति पर 15 जनवरी से राज्य भर में मौसम साफ रहेगा और दिन में आसमान में धूप खिली रहेगी। लोग गुनगुनी धूप में संक्रांति का उत्सव मनाएंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.